मित्रों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आगरे है कि ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हाँ सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो भंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे इस वीडियो को लाइक और स्वेर करना न भूलें अब मैं आपने कुमार सुमार जी को वे आएं और अपनी रच्ना प्रस्तुर करें दस महीं दो और अठारा को मैंने पहली बार अलिगर की सब्सक्राइब शुरू किया है तो मैं अपना पहला शेर जो मैंने अलिगर में पढ़ा था उस आप सबसे मेरी गुजारिश है कि मेरे को खौस या मेरी होसलाब जाही करें मैं नए शायार हूं कि जूत और चलागी से जीने का हूना सीखना पाया ऐस गमाने मुझे भाप कर पर मैं तेरे साथ पर चलना पर अब मैं कुछ और शेर आपके सामने पेश करता हूं मेरी जिंदगी किसी ने मुझसे पूँचा आप शायी लिखता हूं तो मैंने पता है कि मैं जिंदगी लिखता हूं शैरी नी लिखता हूं अपनी जिंदगी लिखता हूं कि मैं अपनी सच्चाई और इमानदारी के बोज के नीचे डब के रह गया यह जमाना मुझसे आगे नि इसाई कर गया कोई ठी थे सुपय करता हुँ नहीं थे सुश्मावारेकरिए। प्यार कि कोई उमीद नहीं बेकार लगानासे जिन्धा मार देते पाश्रीकरिति गजाना ंप 100 ml जिन्दा मार देते हैं आशिकों को, खेल ये इनका पुराना है. अब मैं थोड़ा हिंदू मुस्लिम कोमी एक परता हूँ, एक है हिंदू और एक है मुसल्मान, एक है हिंदू और एक है मुसल्मान, दोनों के खूल से बनाए हिंदुस्तान, दोनों पाहें मुस्थसल इमान दोनों कौम हैं हमारे भारत की शान तभी तो हुकुमत में भी दिया है नारा और किया है एलान मेरा भारत महान मेरा भारत महान अब मैं कुछ सजीदा शेयर लूँगा उसके बाद में दूचा शेयर पढ़के अपने जगा लूँगा क्योंकि टाइम के कबना है और लोगों भी पढ़ना है हर आदमी दुखी और हर प्रेशान हर आदमी दुखी हर आदमी प्रेशान ना कोई असूल और ना कोई इमान जूत और फरेंग में डुबाओ अइनसान कब तक ऐसी जिनदगी जिएका इनसान हर तरह से हर एक को आजमाया पर वक्त पर कोई काम ना आया ज़स्त मना ने जो आजाते थे वक्त से पहले दुख में तोर का साया तक भी नज़र ना आया मुझे अब कोई गम सताता नहीं मुझे अब कोई गम सताता नहीं तेरी यादों का मनजर नज़र से जाता नहीं जो लेता हूं कभी-कभी अकेले में अब किसी को अपना हाले दिल सुनाता है इमान का कोई मूल नहीं पैसा ही सिर्थ कुदा है इन्सान का कोई मोल नहीं किस पर करें यकीन और किस पर करें अथबार मन्च को मैं गुजारिश करूँगा किस पर करें यकीन और किस पर करें अथबार जो भी यहां मिलता कर देता है वार नायाद रखता है गोस्ती नायाद रखता है प्यार अपना मतलब देखता और हो जाता फराद तो लाइन की दो शेर पढ़ूँगा सच बोलने से मुझे बहुत सुकूल मिलता है सच बोलने से मुझे बहुत सुकूल मिलता है हाँ ये और बात है मेरी इसादत से ये जमाना मुझे से जलता है अब मौपत ये कहते हैं मैं ने एक शायर कैसे बना वो मैं पढ़ने से चुग गया मैं अभी पढ़ता हूं दो लाईने कि नाकाम मौपत में कुछ ऐसा काम किया नाकाम मौपत में कुछ ऐसा काम किया अच्छे बले आदमी को शायर बना दिया अब मैं एक लास्ट चेर पढ़ूआ और अपनी जगान हुआ आख से आसू नहीं अब खून तबकता है कुछ अंदर से कहीं तोर दिया है उसने मुझे को शुक्रिया वित्रों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आगरे है कि ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हाँ सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो भंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें